हेलो एवरीवन, आप सभी को नमस्कार। कोऑपरेटिव बैंक का जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी कट ऑफ के ऊपर मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि क्या कट ऑफ रह सकती है। कुछ विद्यार्थियों ने मुझे ऐसे कहा कि इतनी कट ऑफ नहीं जाएगी, आप गलत बता रहे हैं, आप ये बोल रहे हैं, आप वो बोल रहे हैं। अच्छा, मुझे एक बात बताओ, मैं बिल्कुल सटीक बात बोलूँगा और सटीक कट ऑफ बताऊँगा इस वीडियो में, क्यों इतनी कट ऑफ रह सकती है, उसका कारण क्या है। और दूसरी बात, टोटल कितने विद्यार्थी थे जिन्होंने एग्ज़ाम दिया। लगभग पच्चीस हज़ार विद्यार्थी ने एग्ज़ाम दिया था। पच्चीस हज़ार जो विद्यार्थियों ने एग्जाम दिया, आप सभी को पता है सीटें तीन सौ पिचासी हैं, यानी कि एक सीट पर लगभग देखें तो साठ स्टूडेंट हैं। सबसे पहली बात तो ये कि कंपटीशन बहुत बड़ा है, एक सीट पर साठ स्टूडेंट है। दूसरी बात, इसमें ज़िले वाइज कट ऑफ आएगी। सबसे बड़ा मेन पॉइंट यही है, इसमें ज़िले वाइज आएगी तो कोई किसी ज़िले की ज़्यादा रहने वाली है और किसी ज़िले की कम रहने वाली है, ठीक है। तो हमें हाईएस्ट देखना पड़ता है और लोवेस्ट देखना पड़ेगा, ठीक है। अब दूसरी बात, तीसरी बात, इसमें तीसरा फैक्टर क्या है, पेपर का लेवल जो था ना मैथ का काफ़ी आसान था और सब बच्चों ने मैथ अच्छे से अटैम्प्ट किया है। अब यहाँ पर देखो, आप खुद देख सकते हो, एक स्टूडेंट ने कमेंट किया कि मेरे गंगानगर से अस्सी प्लस बन रहे हैं, जयपुर से सेवेंटी फाइव प्लस बन रहे हैं, सेवेंटी एट, सेवेंटी फाइव, यानी कि आप हर स्टूडेंट को देखोगे तो आप सेवेंटी फाइव प्लस, सेवेंटी प्लस तो सब स्टूडेंट के बन रहे हैं लगभग लगभग। अब ये इतना नंबर क्यों बन रहा है, उसका कारण यही है कि हर स्टूडेंट बोल रहा है कि मेरे तो चालीस में से चालीस आएंगे मैथ में। चलो एक बार के लिए मान लेते हैं कि चालीस नहीं आएंगे, एवरेज ले लेते हैं कि सपोज that पैंतीस ही आएंगे, ये लोवेस्ट ले रहा हूँ मैं एक बार के लिए एवरेज। अब पैंतीस इसके आ गए और जीके में मान लो वो पच्चीस करता है, बीस ले लेते हैं, क्योंकि जीके का थोड़ा सा लेवल टफ रहा था, लेवल हाँ शिफ्ट वन के मुकाबले शिफ्ट टू में थोड़ा सा टफ रहा था, और जीके को मतलब एक तरह से करंट जीके का भी पोर्शन कहीं हद तक टफ रहा था, तो बीस नंबर एवरेज बीस नंबर ले लेते हैं, तो दोनों मिला के हो गया फिफ्टी फाइव। अब बात की जाए कोऑपरेटिव की, तो कोऑपरेटिव में आसानी से आप बीस में से बारह प्लस तो आसानी कर सकते हैं, अगर एवरेज पंद्रह के आसपास ले तो सीधा सीधा सत्तर तो बन ही रहा है, सत्तर तो बन ही रहा है। पैंतीस बीस अगर ये लें, पैंतीस बीस और बारह ले लेते हैं एक बार के लिए, तो अगर बारह भी लेंगे तो सिक्सटी सेवन के करीब बन रहा है कि इतना तो एटलीस्ट आपके बनना ही चाहिए। ये मेरा गणित है। अगर आपके सिक्सटी सेवन से कम नंबर आ रहे हैं तो मुझे नहीं लगता कि किसी भी किसी भी डिस्ट्रिक्ट से आपका चांस हो सकता है। जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, एस सी एस टी में थोड़ा सा हो सकता है कि कट ऑफ नीचे जा सकती है। तो सिक्सटी सेवन से कम है जनरल कैटेगरी में, चाहे आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हैं, मुझे नहीं लगता, क्योंकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, नेगेटिव मार्किंग नहीं थी तो सिक्सटी सेवन, सिक्सटी फाइव से नीचे तो मुझे नहीं लगता कि कट ऑफ जाने वाली है। और मेरा जो आ, अनुमान कहता है, जो फीडबैक आया है उसके अकॉर्डिंग जयपुर, उदयपुर, कोटा, ये जो बड़े ज़िले हैं जहाँ से ज़्यादा सीटें भी थी, उदयपुर की सबसे ज़्यादा रह सकती है।
सबसे ज़्यादा जो है उदयपुर की रह सकती है, ज़्यादा से ज़्यादा 82 के समथिंग। ये मैंने हाईएस्ट स्कोर लिया था कि 82 प्लस अगर किसी स्टूडेंट के है तो ये एक सेफ स्कोर है। सेफ स्कोर का मतलब आप ये मान के चलो आप किसी भी कैटेगरी में तो आपका सिलेक्शन होने की प्रायोरिटी 99.99% है। 82 प्लस है तो ये 82 प्लस लिया था मैंने कि ये हाईएस्ट स्कोर एक तरह से सेफ स्कोर हो सकता है। मैं ये नहीं कह रहा था कि 82 आपकी कट ऑफ रहेगी, ठीक है। अगर लोवेस्ट की बात की जाए तो 60 से नीचे मुझे नहीं लगता किसी भी कैटेगरी में, चाहे वो एससी हो एसटी हो, किसी भी कैटेगरी में 60 से नीचे सिलेक्शन होगा और किसी भी जिले से होगा 60 से नीचे। चाहे मैं विडो की और उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, विकलांग जो पी पी एच डी ऐसे कुछ बोलते हैं उसको, ठीक है, फिजिकल हैंडीकैप्ड, ठीक है, तो उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, जनरल ओबीसी एससीसी की बात कर रहा हूँ। 60 से नीचे कट ऑफ नहीं रहने वाली है, 70 के अराउंड कट ऑफ रहेगी, 70 के आसपास ही कट ऑफ रहेगी, इतनी ज़्यादा भी नहीं जाएगी, 80 प्लस भी नहीं जाएगी, 70 के आसपास जो है आपकी कट ऑफ रह सकती है। 70 से 75 के बीच में हो सकता है किसी डिस्ट्रिक्ट में 75 प्लस भी जाए और हो सकता है किसी में 80 प्लस भी जाए, तो वो डिपेंड करता है डिस्ट्रिक्ट के ऊपर। Okay, thank you very much.